चलिए तो आज हम लोग शुरू करते हैं SIMPLIFICATION. इसमें से हम आपको सारे टाइप के प्रश्न बताते हैं, जितना प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए SIMPLIFICATION का ये फर्स्ट क्वेश्चन है। देखिए इसको हम लोग देख के आंसर मार सकते हैं। कैसे मार सकते हैं इसका आंसर? ये तीन चक, ये चार हो जाएगा इसका आंसर, मतलब सेकेंड में ही इसका आंसर मार सकते हैं सिर्फ क्वेश्चन देख करके। ये आप भी मार सकते हैं, अभी आपको तुरंत तरीका पता चल जाएगा कि कैसे हमने इसको मारा है। चलिए देखते हैं इसका क्या रूल है। सबसे पहले क्या करना है आपको रूल में लिख देता हूँ। तो इसमें देखिए हमने नियम लिख दिया है रूल कि क्वेश्चन में डिजिट का जो सह आभास करना है, सबसे पहले उसका फैक्टर करना है, और फैक्टर ऐसा करना है जिसका अंतर वन आवे। सह आभास तो वही होता है इसका फैक्टर वन हो। अगर साइन प्लस हो तो आंसर बड़ा संख्या होगा, अगर साइन माइनस हो तो आंसर छोटी संख्या होगा। ये ध्यान में रखना है। एक बार फिर से देख लीजिए, अगर साइन बड़ा हो तो, अगर साइन, अगर साइन सॉरी बड़ा नहीं, अगर साइन प्लस हो तो आंसर बड़ा संख्या होगा, अगर साइन माइनस हो तो छोटी संख्या होगी। ये याद रखना है बस। अगर बड़ा संख्या होगा कब? जब साइन प्लस होगा। छोटी संख्या होगी कब? जब साइन माइनस होगा। तो यही चीज़ याद रखना है कि देखना है साइन। देखिए यहाँ यदि प्लस है तो इसका जो फैक्टर करेंगे ट्वेल्व था, ट्वेल्व को लिख सकते हैं तीन गुना चार। देखिए सह आभास फैक्टर है जिसका अंतर कितना होना चाहिए, एक होना चाहिए। इसका अंतर देखिए एक है, तो कौन हो जाएगा बड़ा वाला ऑप्शन नंबर ये इज द राइट आंसर. तो ये रूल याद रखना है आपको, बहुत ही सिंपल रूल है। क्वेश्चन में डिजिट का सह आभास फैक्टर करना है जिसका अंतर वन हो। जैसे इसको आप बोल सकते हैं कि छः दूना बारह भी लिख सकते हैं, ऐसे करके फैक्टर हम करेंगे तो ये सहभाज फैक्टर नहीं है, फिर भी देखिए इसका अंतर कितना है, छः में दो जाएगा कितना बचेगा, ये चार, चार का अंतर है, जबकि होना चाहिए वन का, इसलिए ये नहीं लिख सकते हम। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए इसमें जो दिया हुआ है ये फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स है, फिफ्टी सिक्स है, फिफ्टी सिक्स है, इसका आंसर क्या होगा, ये एट हो जाएगा। देख के ही टिक कर देंगे क्योंकि इसका फैक्टर लिख सकते हैं सेवन इंटू एट, ये सात को आठ से अगर इंटू किया जाए तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी सिक्स आ जाएगा, छप्पन आ जाएगा। तो इसमें बड़ा वाला होगा आंसर, बड़ा वाला एट था, क्यों? क्योंकि प्लस प्लस का साइन है, हम बताए थे कि जब प्लस का साइन रहे तो बड़ा वाला आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए इसको, इसको लिखेंगे, इसका स, ये सेवन आंसर हो जाएगा। इसको जैसे देखेंगे इसका आंसर बता सकते हैं, क्यों? क्योंकि इसका फैक्टर सिक्स इंटू सेवन करेंगे तो बड़ा वाला ये है क्योंकि प्लस है। ऐसा ना कि इसको इक्कीस इंटू दो कर दें और ऑप्शन देखते ना कि इक्कीस तो मिल नहीं रहा है और यहाँ अगर नन ऑफ दिस दिया रहे तो आप उसे टिक करके आ जाए, ऐसा नहीं करना है। तो नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
ये नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। ये एक सौ बत्तीस है, एक सौ बत्तीस है, देखिए माइनस है, माइनस है एक सौ बत्तीस, आंसर क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। कैसे पता चल गया, क्योंकि बत्तीस का अगर फैक्टर करेंगे तो ग्यारह इंटू ये बारह लिखेंगे। इसमें देखिए माइनस माइनस है तो छोटा वाला संख्या कौन होगा, ग्यारह होगा। ग्यारह है छोटी संख्या, क्योंकि माइनस है तो छोटी संख्या लेंगे ग्यारह, इसका आंसर हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल था। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते, देखते हैं अगला प्रश्न है one fifty six plus one fifty six plus one fifty six, ये एक सौ छप्पन करके दिया गया है। देखिए इसको तोड़ेंगे, एक सौ छप्पन बारह बारह चौवाल से होता है, ये बारह इंटू तेरह लिखेंगे तो इसमें प्लस से बड़ा वाला संख्या कौन है, तेरह है, तो इसका ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा आंसर। ये सिंपल था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये नेक्स्ट प्रश्न है root under thirteen plus root under thirteen, ये पूरे का रूट है प्लस रूट अंडर थर्टीन है, ये इन्फिनिटी तक है। देखिए यहाँ पर क्या करते हैं, ये मेरा टैप टू का प्रश्न है, ये ये टैप टू का प्रश्न है। इसमें पांच टाइप हम बताने वाले हैं जिससे पूरा SIMPLIFICATION का जो करने का जो क्वेश्चन आता है वो क्लियर हो जाएगा, रूट का जिसे बोलते हैं। ये इस टाइप का जब भी रहे तो इसका एक फार्मूला याद रखिए, वो फार्मूला से हमेशा बनाइएगा। ये फार्मूला हो जाएगा root under four a plus one ये डिवाइडेड बाय टू, ये फार्मूला आ जाएगा इसके लिए जब इस टाइप का रहे, सब सेम सेम रहे जिसका फैक्टर ना हो। जैसे पिछले क्वेश्चन हम लोगों ने देखा अगर ट्वेल्व था तो वहाँ क्या किए थे, थ्री इंटू फोर किए और ट्वेल्व का बना लिया, बड़ा वाला फैक्टर था। लेकिन यहाँ पर थर्टीन है तो थर्टीन इंटू वन लिख सकते हैं, इसका और फैक्टर तो हो ही नहीं रहा, सिर्फ ओनली वन होगा। तो ऐसा नहीं कर सकते कि ये प्लस है तो इसका तेरह आंसर हो जाएगा, ये गलत है। तो क्या करेंगे सबसे पहले इसके, इसको बनाने के लिए ये जो तेरह है इसको फोर ये मान लेंगे, इसको या फिर ए मानिए, इसको बाद में फोर से गुना कर देंगे, इसको ए मान लेना है, ये जो है इसको मान लेना है ए मान लेना है, ठीक है। अब इसको ए मानेंगे तो यहाँ फॉर्मूला में बैठाते हैं तो तेरह को चार से गुना करेंगे, तेरह चौक आ जाएगा मेरा बावन, ये बावन आ जाएगा, बावन प्लस वन ये तिरपन रूट प्लस टू इतना आ गया। अब जब प्लस से शुरुआत हो, देखिए शुरुआत यहाँ से देखना है, बहुत लोग यहाँ का ध्यान देते हैं, यहाँ का ध्यान नहीं देना, प्लस यहाँ से शुरुआत होता है, यहाँ का ध्यान देना है। यदि यहाँ से प्लस मेरा है, यहाँ से प्लस प्लस जा रहा है तो क्या करेंगे, एक यहाँ पर ऐड कर देंगे, रूट तिरपन प्लस वन बाई टू इसका आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। तो इस तरह से इसको आसानी से बना सकते हैं। बस फॉर्मूला याद रखना है कि जिसका फैक्टर सब जिसके फैक्टर के अंतर में देखिए वन ना हो, जैसे इसका फैक्टर के अंतर में, इसके फैक्टर में कितना अंतर हो जाएगा, ये तेरह में गया बारह का अंतर हो जाएगा। हमने बोला था एक होना चाहिए, इसलिए जब ऐसा ना हो तो क्या करना है, root under four a plus one by two use करना है। जब प्लस प्लस हो तो क्या करना है, एक जोड़ देना है। अब देखते हैं यदि यहाँ माइनस से शुरू हो तो क्या करते हैं, अगला क्वेश्चन में देखते हैं। ये देखिए रूट में ये भी है, ये इन्फिनिटी तक गया है, इसे करने जो है इन्फिनिटी तक गया है। इसको क्या करेंगे हम लोग देखेंगे यहाँ पर कितना है, एलेवन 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 है, मतलब इसको मान लेना है ए मान लेना है। इसको क्या मान लेना है, ए मान लेना है। जब इसको ए मान लेंगे वही formula four a plus one divided by two इसमें बैठा देना है। जब यहाँ ए यहाँ बैठा देंगे, ए के जगह ग्यारह बैठा देंगे तो ग्यारह चौक चौवालीस हो जाएगा, चौवालीस और एक पैंतालीस, ये पैंतालीस का रूट बाई टू, और ये प्लस से शुरुआत है, प्लस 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 तो एक जोड़ देंगे, मतलब रूट पैंतालीस प्लस वन बाई टू इसका आंसर हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर ये में है। तो इसी तरह से हम लोग बहुत आसानी से कर लेंगे। एक बार फिर से अगर समझना चाहते हैं तो देखिए क्या करेंगे, जो जितना यहाँ दिया हुआ रहेगा उसको ए मान लेना है और चार से गुना कर देना है। ग्यारह चौक चौवालीस से कितना हो गया पैंतालीस, पैंतालीस बटे टू। लास्ट में क्या करना है, यदि प्लस प्लस से शुरू हो तो यहाँ पे एक जोड़ देना है, मेरा फिर फाइनल आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए जिसका हम लोग का इंतजार था माइनस का वो आ गया, यहाँ पे माइनस है माइनस है माइनस है माइनस है, ये इन्फिनिटी तक गया है। इसको क्या करेंगे, वही फॉर्मूला से निकालेंगे, root four a plus one divided by two, formula बताए थे, ये फोर है, फोर ए है प्लस वन, ठीक है। तो क्या करेंगे, इसको ए मान लेंगे, वही हम लोग अपना तरीका से इसको यदि ए मानेंगे तो मेरा यहाँ पे हो जाएगा तेरह छक्क बावन, बावन और एक कितना हो जाएगा रूट अंडर ये तिरपन बाई टू। और जब माइनस से शुरुआत है, देखिए यहाँ से नहीं देखना है, देखना कहाँ से है, यहाँ से देखना है कि माइनस है, मतलब यहाँ से देखता है कि ये तो प्लस से शुरू है, प्लस माइनस ऐसा नहीं, यहाँ से देखना है। तो ये माइनस क्योंकि यहाँ रहेगा तो रूट का भी डिफाइन नहीं होगा, इमेजिनरी में हो जाएगा। तो यहाँ से देख रहे हैं कि इसमें माइनस माइनस दिया हुआ है, तो क्या करेंगे, एक सब्ट्रैक्ट कर देंगे, घटा देंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं, जब प्लस से शुरू होता है तो क्या करते हैं। जब प्लस से शुरू होता है तो इसमें क्या करते हैं, देखिए प्लस ये शुरू है, यहाँ पर सेवन सेवन है, ये प्लस से शुरुआत है। जब प्लस से शुरुआत रहेगा तो क्या करेंगे, इसके लिए भी एक अलग फार्मूला दे देते हैं, इसको बनाएंगे four a minus three by two, ये फार्मूला को याद रखना है, इसके माध्यम से इसको बनाएंगे, root under four a minus three by two. जब वहाँ पर एक का अंतर था, यहाँ यहाँ पर देखिए एक का अंतर जब रहता था, फर्स्ट में हम लोग पढ़े, फिर पढ़े, उसके बाद जो आया जब टाइप टू में हम लोग पहुँचे तो वहाँ पर क्या था, फैक्टर एक का अंतर हो ही नहीं रहा था, तो उसका भी हम लोगों ने सोल्यूशन किया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तो सब सेम है, यहाँ भी बहुत सारा अंतर है, लेकिन यहाँ पर शुरू क्या है, प्लस प्लस नहीं है। अगर प्लस प्लस से शुरू रहता है तो बना लेते हैं root under four a plus one by divided by two, लेकिन यहाँ पर क्या है, एक प्लस है एक माइनस है, एक प्लस है एक माइनस है, तो इसमें क्या करना है, वही सिंपल इसको क्या मान लेना है, ए मान लेना है, ए ए मान लेंगे सेवन को, ये हो जाएगा सेवन यहाँ रख देंगे, अगर यहाँ बैठा देंगे तो रूट अंडर हो जाएगा ये सात छः अट्ठाईस माइनस थ्री बाई टू, अट्ठाईस में तीन गया ये पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस का वर्गमूल पाँच बटे दो। जब प्लस से शुरू हो, जब प्लस से शुरू हो तो एक ऐड कर देते हैं, तो ऐड कर देंगे तो हो जाएगा six by two is equal to ये थ्री आ जाएगा। तो थ्री ऑप्शन नंबर कौन है, ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट में है, ये हो जाएगा आंसर। एक बार फिर से समझा देते हैं, जब प्लस से शुरू हो और संख्या सेम हो, सेवन सेवन हो या फिर थर्टीन थर्टीन हो या फिर सेवनटीन सेवनटीन हो, तब क्या करना है, root under four a minus three divided by two, ये फॉर्मूला याद रखना है। ये सेवन को ये मान लेना है, इसको ये मानेंगे और यहाँ बैठा देंगे, सात से अट्ठाईस आ गया, अट्ठाईस में तीन चला गया, अट्ठाईस में तीन चला गया पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल कितना आ जाएगा पाँच, पाँच बाई टू, और यहाँ प्लस था इसलिए यहाँ एक जोड़ देंगे। पिछला क्वेश्चन में क्या कर रहे थे हम लोग, ये देखिए पिछला क्वेश्चन में क्या कर रहे थे, यहाँ पर ये माइनस से शुरू था तो लास्ट में एक माइनस घटा दिए थे, और इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, एक ऐड कर देते हैं। इसमें हम लोग देखिए यहाँ पर एक ऐड कर देते हैं और दो से डिवाइड कर देते हैं। तो बस यही याद रखना है, अगर प्लस से शुरू हो तो एक ऐड कर देना है और दो से डिवाइड कर देना है, यदि माइनस से शुरू हो तो एक सब्ट्रैक्ट कर देना है, बस बन जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। अब हम लोग आते हैं टाइप थ्री की ओर। ये देखिए टाइप थ्री है, टाइप थ्री में इस तरह के क्वेश्चन रहेंगे, इसको कैसे हेल्प करना है। तो सिंपल देख रहे हैं, देखने में तो डिफिकल्ट लग रहा है लेकिन बहुत ही सिंपल इसको मौखिक भी बनाया जा सकता है। ये थ्री हो गया, थ्री इसमें ऐड कर देंगे, ये ट्वेंटी फाइव का फाइव हो जाएगा, इसमें ऐड कर देंगे ट्वेंटी फाइव का फिर फाइव आ जाएगा, आंसर हो जाएगा मेरा भी। मतलब आप इसको देख के आंसर मार सकते हैं। जैसे ये सबसे पहले नाइन का वर्गमूल कितना हो जाएगा मेरा, थ्री हो जाएगा, ये थ्री निकल गया इसका, इसका वर्गमूल निकल गया मेरा थ्री। अगर थ्री यहाँ बैठा देंगे तो बाईस और तीन कितना हो गया मेरा पच्चीस, यहाँ तक निकल गया, पच्चीस का वर्गमूल कितना हो गया ये फाइव, फाइव यहाँ फिर ऐड हो जाएगा इसमें, यहाँ पे प्लस छूटा हुआ है, अगर ये ऐड हो जाएगा यहाँ पर तो कितना हो जाएगा बीस और पाँच ये पच्चीस हो गया, पच्चीस का वर्गमूल ये पाँच हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल था, इसको ऐसे बना सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आप लोग भी इसको मौखिक बना सकते हैं। इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा ये पहले निकाल लेंगे, ये इक्यासी का हो जाएगा नाइन और यहाँ नाइन है, ये नाइन नाइन, दो नाइन में एक नाइन वर्गमूल होता है, यहाँ इतना तक आ जाएगा एक नाइन। अब इसको इसमें जोड़ देंगे, फोर्टी में नाइन जोड़ देंगे फोर्टी नाइन, अब फोर्टी नाइन का वर्गमूल ये मेरा आ जाएगा सेवन, ऑप्शन नंबर ये। तो ये भी बहुत ही सिंपल है, बहुत आसानी तरीके से इसको समझ सकते हैं। देखिए एक बार फिर से एट्टी वन है, इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा ये नाइन हो जाएगा, और यहाँ पे नाइन है, दो नाइन में वर्गमूल मतलब दो संख्याओं में से एक संख्या को बाहर आ जाता है, दो फैक्टर आता है उसका एक फैक्टर को बाहर कर देते हैं, तो ये डबल नाइन में एक नाइन आ जाएगा बाहर, और चालीस में ये नौ जुड़ जाएगा तो उनचास हो जाएगा, उनचास का वर्गमूल लेंगे तो मेरा सेवन आ जाएगा। ये बहुत ही सिंपल है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर देखते हैं। अगला अगला हम लोग पहुंच जाते हैं टाइप फाइव में। देखिए इस टाइप का प्रश्न रहेगा जिसमें एक ही डिजिट रहेगा और अनंत तक उसका करने दिया हुआ रहेगा, ये रूट जो रहेगा अनंत तक दिया हुआ रहेगा, तब क्या करेंगे? देखिए उस केस में जब एक ही डिजिट रहे और अनंत तक दिया रहेगा तो क्या करेंगे? देखिए यहाँ पर सबसे पहले देखिए इसको बनाते कैसे हैं। देखिए ये अनंत तक गया हुआ है, इन्फिनिटी तक गया हुआ है, इसका कोई सीमा नहीं है। तो इसको कैसे बनाते हैं? आप लोग सोच रहे होंगे कि इसको बहुत बड़ा मेथड से बनाया जाएगा, नहीं, ये सिंपल बनेगा। ये five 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 infinity तक गया है, इसका मतलब इसका आंसर यही सेम हो जाएगा, मतलब जो भी डिजिट रहेगा वो सेम हो जाएगा। यदि यहाँ सिक्स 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 रहता तो आंसर सिक्स हो जाता, यदि यहाँ सेवन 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 रहता तो आंसर सेवन हो जाता। मतलब जो भी डिजिट यहाँ रहेगा वो अनंत तक अगर रहेगा उसका करने तो उसका आंसर वही हो जाएगा। इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं हमको। देखिए इसमें नेक्स्ट में नेक्स्ट प्रश्न है सेवन सेवन सेवन, ये इन्फिनिटी तक गया हुआ है। फिर देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों को पता है, ये तो रूट सेवन होगा नहीं, ये फोर्टीन भी नहीं होगा, ये नहीं होगा, कितना हो जाएगा इसका answer? Answer option number D हो जाएगा, D is the right answer. क्यों? क्योंकि एक ही डिजिट बार बार यहाँ पर दिया हुआ है, इसलिए इसका भी आंसर फाइंड आउट करना बहुत ही आसान है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट टाइप के प्रश्नों को। ये देखिए टाइप फाइव लिए हैं, इसका दो प्रश्न है, इसको भी बहुत सिंपल तरीके से सॉल्व करेंगे। लेकिन इसमें देखिए ये दो तो दिया हुआ है, करनी बार बार दिया हुआ है, लेकिन ये अनंत तक नहीं दिया गया है। ये अनंत तो यदि इस तरह ये root two root two root two बार बार नहीं दिया रहे, सीमित संख्याओं तक दिया रहे, तब क्या करना है? सो देखिए क्या करेंगे हम लोग, सिंपल देखेंगे ये दो कितना बार दिया हुआ है, एक दो तीन, यहाँ लिखेंगे two into two into two, ये कितना आ जाएगा, ये एट आ जाएगा। अब क्या करना है इसमें, बस सिंपल कुछ नहीं करना, यही ये टू ले लेना है और उसी पर पावर लगा देना है एट, और यहाँ पे डिवाइड का साइन देना है, और देखिए एट में एक घटा देना है, कितना हो गया सेवन, मतलब दो का पावर सेवन बटे आठ। Option number D is the right answer. क्या करना है एक बार फिर से देखिए, ये दो ये दो ये दो, दो दो दिया हुआ है, क्या करेंगे तीनों दो में से कोई दो, देखिए तीनों दो में से कोई दो यहाँ पर लेते हैं आंसर में, और ये जो दो दिया हुआ रहता है जितना बार उसको मल्टीप्लाई करके लाते हैं एट, और उसी पर पावर लगा देते हैं एट, और उसके ऊपर एक घटा करके लिख देते हैं, तो एट में एक घटा देंगे, कितना बचेगा, ये सेवन बचेगा। ये मेरा हो जाएगा फाइनल आंसर। फिर से एक बार समझा देते हैं, देखिए दो दो जितना बार रहेगा उसको गुना कर लेना है, कोई ज़रूरी नहीं कि यहाँ दो दो रहे, कोई भी संख्या रहेगा तो उसको गुना कर लेना है। जितना आएगा ये दो, ये संख्या एक ले लेना है, उस पर पावर लगा देना है यहाँ पे नीचे में डिवाइड के साइन, डिवाइड इसके साइन के नीचे लगाना है और एक घटा के उसके ऊपर में रख देना है। बहुत ही सिंपल है। इसको नेक्स्ट क्वेश्चन करिए, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, इसका आंसर कितना हो जाएगा। देखिए ये ऑप्शन हो जाएगा आंसर। देखिए एक दो तीन चार, इसको मौखिक गुना कर लिया गया। देखिए हम कैसे इसको किए, ये तीन को तीन से गुना करेंगे नाइन, नाइन को थ्री से गुना करेंगे ट्वेंटी सेवन को थ्री से गुना करेंगे एट्टी वन, ये मेरा एट्टी वन आ गया। अब करना क्या है, ये चारों में से कोई एक थ्री ले लेंगे और यहाँ लिख डिवाइड का साइन देंगे, इसको इक्यासी को नीचे लिखेंगे, एक घटा के ऊपर लिख देंगे अस्सी, मतलब ये ऑप्शन नंबर ये हो गया मेरा राइट आंसर। तो I hope आप लोग को ये SIMPLIFICATION का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसको व्हाट्सअप फेसबुक पर इतना शेयर करिए कि जो आपका दोस्त पढ़ रहा है कहीं पर, कोई भी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहा है या जो नहीं भी पढ़ रहा उसको फ़ायदा पहुंच सके। और ये ट्रिक से पूरा टाइप फाइव तक का सीख लें और कोई भी एग्जाम में अगर इस तरह का प्रश्न आवे, जैसे SSC, BANKING, रेलवे, इस समय पूछा जाता है इस टाइप का SIMPLIFICATION, तो आराम से हल कर सकें। एक या दो प्रश्न दे ही देता है। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसी तरह का वीडियो आप लोग को मिले तो चैनल पर जो नए हैं चैनल को subscribe कर लीजिए। आगे हम इसी तरह के ट्रिकी वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं अपने वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग ध्यान दीजिए और पढ़िए। Thanks for watching.